नमस्कार, City Post live के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आपके लिए एक बड़ी खबर है। जी हां, बिहार पुलिस मुख्यालय का ठिकाना आज से बदल गया है। बिहार पुलिस मुख्यालय का एड्रेस आपको बदला बदला हुआ मिलेगा। हेलीपैड हाईटेक सिक्योरिटी से लैस है ये भवन, सज धज कर पूरी तरह से तैयार हो गया। आज उद्घाटन भी हो गया। बिहार की राजधानी पटना में नवनिर्मित पुलिस मुख्यालय भवन बनकर तैयार हुआ था और उसमें आज पुलिस मुख्यालय शिफ्ट भी हो गया है। राज्य का पुलिस मुख्यालय आज शिफ्ट हुआ, मुख्यमंत्री ने उसका उद्घाटन किया। नए पुलिस मुख्यालय के निर्माण सुरक्षा का विशेष ध्यान रखा गया है। सुरक्षा ऐसी है कि परिंदा भी पर नहीं मार सकता। इमारत इतनी बुलंद है और आलिशान है कि दिल्ली और महाराष्ट्र का पुलिस मुख्यालय भी इसके सामने पानी भरता हुआ नजर आता है। अब इसी इमारत में पुराना सचिवालय में वर्ष 1917 से चल रहा पुलिस मुख्यालय शिफ्ट हो गया है। यानी एक शानदार बिल्डिंग में पुलिस मुख्यालय आ गया है, जहां पर सारी अत्याधुनिक सुविधाएं हैं। राजधानी के बेली रोड में तिरपन हजार पाँच सौ चार स्क्वायर मीटर बिल्डअप एरिया में बना है ये पुलिस हेडक्वार्टर। सात मंजिला भवन है और इसके निर्माण पर 305 करोड़ रुपए की लागत आई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और भवन निर्माण मंत्री महेश्वर हजारी ने शुक्रवार को इसका उद्घाटन किया। भवन निर्माण मंत्री महेश्वर हजारी का दावा है कि पुलिस मुख्यालय भवन को सिग्नेचर बिल्डिंग की तर्ज पर तैयार किया गया है। सिग्नेचर बिल्डिंग लखनऊ में निर्मित बहुमंजिला पुलिस भवन है। बिहार में यह पहला भवन है जिसमें बेस आइसोलेशन तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। इस तकनीक की खासियत यह है कि रिएक्टर स्केल पर अगर 9 की तीव्रता वाला भूकंप भी आ जाता है तो भी भवन को कुछ नुकसान नहीं होगा। भूकंप के समय भी यह भवन पूरी तरह से ऑपरेशनल रहेगा, सुरक्षित रहेगा। पुलिस मुख्यालय भवन की खासियत यह भी है कि अगर 10 दिनों तक प्रदेश में सभी जगहों पर बिजली कटी रहती है तो भी यहाँ बिजली उपलब्ध रहेगी।
कि बेस आइसोलेशन टेक्निक के आधार पर इस बिल्डिंग का निर्माण हुआ है और जो एक प्रेजेंटेशन था उसमें भी इस बात को बताया गया है। अब ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है और आप जान लीजिए कि अगर कोई वैसी आपदा की स्थिति आई, आठ रिक्टर स्केल से भी ज्यादा स्केल पर अगर भूकंप आया, तो वैसी परिस्थिति में भी ये बिल्डिंग, जहां से आपदा प्रबंधन का कार्य भी किया जाएगा, यह बिल्डिंग सुरक्षित रहेगा।
यहाँ इस तरह के उपकरण लगाए गए हैं जिनसे 10 दिनों के पावर बैकअप की सुविधा उपलब्ध रहेगी। भवन को सोलर पावर से भी लैस किया गया है।
यह ग्रीन बिल्डिंग होगी जहां से इस्तेमाल होने वाला पानी भी बाहर नहीं जाएगा। परिसर में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाया गया है। प्रवेश की व्यवस्था भी हाईटेक सिक्योरिटी प्रूफ है। प्रवेश द्वार के तुरंत बाद कई टर्मिनल वाला एक हॉल है। वहां खास किस्म के इलेक्ट्रॉनिक कार्ड को स्वैप करके ही कोई अंदर जा सकेगा। परिसर में साढ़े चार सौ वाहनों की अंडरग्राउंड पार्किंग की व्यवस्था है। भवन की छत पर एक हेलीपैड भी बनाया गया है कि जब जरूरत पड़े पुलिस वाले यहां से घटनास्थल पर कूच कर जाएं। इस भवन में मुख्यमंत्री कार्यालय, गृह सचिव, पांच डीजीपी के अलावा CID, special branch, rail police, खुफिया विंग, बीएमपी, वायरलेस सहित सभी विंग के कार्यालय होंगे। यानी सभी पांचों डीजीपी यहीं पर बैठेंगे। भवन पूरी तरह ऑपरेशनल हो गया है, यानी क्राइसिस में भवन में सभी विंग के अधिकारी पूरे ऑपरेशन को बैठकर मॉनिटर कर सकते हैं। जीपीएस सिस्टम से यह पता लगाया जा सकेगा कि जिलों के एसपी कहाँ हैं, पुलिस की गाड़ियां कहाँ मूव कर रही हैं। मुख्यमंत्री ने एक उदाहरण दिया। कुछ साल पहले पीटीएन न्यूज ने पटना के एग्जीबिशन रोड में एक खबर दिखाई थी कि एक महिला को निर्वस्त्र करके उसके साथ छेड़खानी लोग कर रहे थे। पीटीएन न्यूज ने जब खबर दिखाई तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पुलिस वालों को तलब किया और पूछा कि पुलिस पेट्रोलिंग कहाँ है, पुलिस पेट्रोलिंग क्या कर रही थी उस समय, पुलिस अधिकारी घटना के कितने देर बाद वहां पहुंचे। पता चला कि चूक हुई है, बड़ी चूक हुई है और उन्होंने नीचे से ऊपर तक पूरी, पूरे पटना जिले के पुलिस महकमे को बदल डाला था। तो उन्होंने इस घटना का उदाहरण देकर ये समझाने की कोशिश की है, ये चेतावनी देने की कोशिश की है कि हमने तो सुविधा दे दी है जो सुविधाएं आपको चाहिए। मुख्यमंत्री ने कहा भी कि पुलिस वालों को काम करने के लिए सुविधा चाहिए, अच्छा जगह चाहिए, ऑफिस चाहिए, अत्याधुनिक हथियार चाहिए, गाड़ियां चाहिए और हाईटेक सिस्टम चाहिए जिससे वो बैठ करके पुलिस मुख्यालय में सबके काम को मॉनिटर कर सके। तो तमाम जो सुविधाएं चाहिए वो सरकार दे रही है, सरकार पुलिस वालों की चिंता कर रही है। और पुलिस वालों का ये ड्यूटी बनता है कि वो भी सरकार की चिंता करे, प्रदेश की जनता की चिंता करे। अगर कोई भी पुलिस वाला अपने कर्तव्य के निर्वहन में चूक बरतेगा या उससे कोई भी भूल होगी तो उसे बख्शा नहीं जाएगा। तो अब बढ़ते हुए अपराध से मुख्यमंत्री काफ़ी चिंतित भी हैं और अब उन्होंने पुलिस को तमाम उन सुविधाओं को दे दिया है जो चाहिए होती है। तो अब किसी तरह की चूक को बर्दाश्त नहीं करेंगे, उन्होंने साफ संकेत दे दिया है। तो अब देखिए, मुख्यमंत्री ने तो अपना काम कर दिया, अत्याधुनिक हथियार पुलिस को दिया जा चुका है पहले ही, पुलिस फोर्स में जो कमी थी जवानों की उसको भी पूरा किया जा चुका है और अब अत्याधुनिक हाईटेक बिल्डिंग यानी पुलिस मुख्यालय बन गया है जहां से बैठकर पूरे प्रदेश को मॉनिटर कर सकती है, पुलिस मुख्यालय मॉनिटर कर सकता है कि कौन अधिकारी कहाँ है, क्या कर रहा है। और ऐसे में अब कोई चूक होगी तो सरकार बर्दाश्त नहीं करेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने साफ लहजे में चेतावनी दे दी है।
ऐसी स्थिति आएगी जिसको आप इमरजेंसी सिचुएशन कह सकते हैं, उस स्थिति में भी, उस स्थिति में भी आपदा प्रबंधन का कार्य इस भवन के माध्यम से किया जा सकेगा।
और इसी कंसेप्ट के साथ भवन के स्ट्रक्चर के बारे में विचार किया गया।
इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं कि ये पुलिस मुख्यालय बहुत ही आलिशान है, बहुत ही भव्य है और इसको देखकर गौरव का बोध होता है। निश्चित रूप से मुख्यमंत्री ने पुलिस महकमे को एक बहुत बड़ी सौगात दी है। पहले पुलिस किस तरह से काम करती थी मैंने देखा है, 25 साल से पत्रकारिता में हूँ। पुलिस के पास पेट्रोलिंग के लिए जीप नहीं होती थी, जीप पर एक पुलिस वाला बैठा रहता था, पांच वाला पुलिस वाले ठेल धक्का मारते होते थे, तो धक्का मारू जीप थे, जीप थी पुलिस के पास। लेकिन अब तो पुलिस के पास अत्याधुनिक हथियार भी हैं और तेज भागने वाली गाड़ियां भी हैं और हाईटेक सिक्योरिटी सिस्टम भी है और अत्याधुनिक सारे उपकरण हैं जिसके जरिए वो पूरे प्रदेश की घटनाओं पर नज़र रख सकती है। तो अब चूक वाकई बर्दाश्त के काबिल नहीं है। देखिए, अपराध, अपराधी बेकाबू हैं, अभी अपराध का ग्राफ काफ़ी बढ़ा हुआ है। ऐसे में मुख्यमंत्री ने ये अत्याधुनिक सुविधाएं पुलिस को तो दे दी हैं, लेकिन क्या असर पड़ता है इसका अपराध पर, अपराध के ग्राफ पर, ये देखने वाली बात होगी। आपको हमारी ये खबर अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, तभी आप तक City Post Live की ताज़ा तरीन खबरें मिलेंगी। नमस्कार।